सऊदी अरब रियाद Airport से बहुत ही जरूरी जानकारी आई है दोस्तों, लगेज को लेकर। काफी लोगों को नहीं पता रहता है, जैसे इस भाई को नहीं पता था और इन्हें एयरपोर्ट पर पहुंचने के बाद किस तरह परेशानियों का सामना करना पड़ा, आप सबको मैं जानकारी दूंगा क्या अपडेट है। और साथ में जो भाई लोग जमजम का पानी ले जाना चाहते हैं अपने मुल्क अपने साथ में, और वैसे देखा जाए तो नॉर्मल अलाउ नहीं है, लेकिन एक तरीके से जमजम का पानी आप अपने साथ में ले जा सकते हैं। वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा ताकि आपको सारी जानकारी मिल सके लगेज को लेकर, जमजम पानी को लेकर, और साथ में एक दो किलो लगेज में ज्यादा हो जा रहा है तो कैसे उसे निकाल सकते हैं। तो दोस्तों तक इस वीडियो को जरूर शेयर कर देना ताकि ये जानकारी सभी दोस्तों तक पहुंच सके। सबसे पहले लगेज को लेकर बात कर लेते हैं। यहाँ पर आप लोग वीडियो में देख सकते हैं एक भाई साहब जो कंबल वाला बैग होता है उसी में कंबल डालकर वो लगेज बनाकर ले जा रहे थे, लेकिन लगेज से पहले उन्हें वापस कर दिया गया, इस वजह से ये अलाउ नहीं है ले जाने के लिए। काफी भाई ऐसा करते हैं, दो कंबल ऊपर नीचे करके उस पे टेप लपेट कर लगेज बनाकर ले जाते हैं, तो ऐसी गलती बिल्कुल भी ना करें। यहाँ पर आप लोग लाइव प्रूफ देख सकते हैं, कंबल वाले बैग को ही लगेज बनाकर ले जा रहे थे, लेकिन लगेज से पहले इन्हें वापस कर दिया गया ये बोलकर कि ये अलाउ नहीं है। तो आप लोग भी जब भी जा रहे हैं अपने मुल्क तो कंबल वाले बैग में लगेज बिल्कुल भी ना बनाए, ना कंबल डालकर और ना ही कोई और सामान। आप कंबल ले जाना चाहते हैं तो कार्टून में ही अपने कंबल को डालकर लगेज बनाए, वरना एयरपोर्ट पे पहुंचने के बाद आपको परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है और आपको एयरपोर्ट पर ही पैकिंग कराना पड़ेगा, जिसका चार्ज काफी ज्यादा रहता है, साठ रियाल सत्तर रियाल तक रहता है। इससे बेहतर है कि आप अपने रूम पर कंबल वाले बैग को ही लपेट कर कार्टून में डाल दे और कंबल को भी कार्टून में डालकर लगेज बनाकर एयरपोर्ट पे जाएं। और दूसरी अपडेट है दोस्तों जमजम पानी को लेकर। काफी लोगों का सवाल रहता है, जाते हैं उमरा करने और जमजम का पानी ले जाना चाहते हैं अपने मुल्क अपने साथ में। ऐसा नहीं है कि सिर्फ जमजम का पानी जो उमरा के वीजे पे आए हैं वही ले जा सकते हैं, नॉर्मल सभी लोग लेकर जा सकते हैं। लेकिन जैसे कि आप सब जानते हैं नॉर्मल दो लगेज आप ले जा सकते हैं फ्लाइट के अंदर। तो उसी तरह अगर जो आप जमजम का पानी जो पांच लीटर का रहता है वो हैंड में ले जाते हैं तो वो तीन लगेज में गिनती किया जाता है, इस वजह से आपको ले जाने से रोका जाता है। लेकिन अगर आप ले जाना ही चाहते हैं जमजम का पानी तो लगेज में पांच किलो का सामान निकाल कर, कोई भी सामान हो पांच किलो निकाल कर पांच लीटर वाला जमजम का बॉटल रख देते हैं तो आसानी के साथ आपके लगेज के साथ में वो जमजम का पानी आप ले जा सकते हैं, यानी लगेज में जा सकता है। लेकिन अगर जो अलग से उसे लगेज कराएंगे तो वो बिल्कुल भी नहीं जा सकता। लेकिन लगेज के अंदर जमजम का पानी डालकर लगेज को कंप्लीट करते हैं तो आसानी के साथ में आप ले जा सकते हैं। तो इस वीडियो को जरूर शेयर कर देना, क्योंकि काफी भाइयों को ये नहीं मालूम रहता है कि लगेज में ही जाएगा और लगेज के बाहर अगर जो तीसरा लगेज बनाए तो क्या जाएगा या नहीं। तो इस वीडियो से आप सभी दोस्तों का माइंड क्लियर हो जाएगा कि तीसरा लगेज नहीं जा सकता है। अगर आप जमजम का पानी ले जाना ही चाहते हैं तो Lagguge bag में डाल के उसको लगेज के साथ में ले जा सकते हैं। और वजन से रिलेटेड भी काफी भाइयों का सवाल रहता है कि एक दो किलो अगर जो वजन ज्यादा है तो क्या उसे निकालना पड़ता है या फिर फाइन भर के लेकर जा सकते हैं। दोस्तों इस बात का जरूर ध्यान रखिएगा कि वहां पर हिंदी बंगाली जो भी लोग काम करते हैं उनके झांसे में बिल्कुल भी मत आइएगा, क्योंकि वो लोग अगर जो आपके पास में दो किलो भी वजन ज्यादा रहता तो भी सौ दो सौ रियाल आपसे ले लेते हैं। आप यही सोचते हैं कि कौन लगेज खोलेगा और कौन सा सामान निकाला जाए, उससे बेहतर है कि सौ दो सौ रियाल उन्हें दे दिया जाए। लेकिन ऐसी गलती बिल्कुल भी मत कीजिएगा। जहां पे आप लाइन लगते हैं लगेज डालने के लिए, वहीं पर जाइए और उनसे रिक्वेस्ट कीजिए कि हमारे पास में एक से दो किलो वजन ज्यादा है, प्लीज ये छोड़ दिया जाए और इसको लगेज को कंप्लीट कर दिया जाए। बहुत सारे ऐसे काउंटर होते हैं दोस्तों जो कि एक से दो किलो नॉर्मल जाने देते हैं, लेकिन फिर भी नहीं जाने दे रहे हैं। तो ज्यादा कोशिश कीजिएगा कम से कम कराने के लिए। लेकिन उससे बेहतर तरीका यही है कि आप अपने लगेज को या तो बराबर लेके जाएं या तो फिर आधा किलो कम ही लेकर जाएं, तो काफी ज्यादा सेफ्टी रहेगा और आपके ऊपर कोई भी परेशानी भी नहीं आएगी। वरना काफी कीमती कीमती सामान होता है और निकालना पड़ जाता तो काफी तकलीफ होती है। तो इस वजह से ज्यादा कोशिश कीजिएगा कि वजन ज्यादा ना हो। अगर जो हो भी जा रहा है एक से डेढ़ किलो दो किलो, तो किसी के झांसे में ना आकर, किसी हिंदी बंगाली की बातों में ना आकर आप डायरेक्ट काउंटर पर जाकर उनसे रिक्वेस्ट करें, आपका सामान जरूर चला जाएगा। और ना जाए तो फिर इस बात का ध्यान रखना पड़ेगा आपको कि वजन ज्यादा ना हो। रूम से निकलने से पहले ही वजन आप अपना चेक कर लें, कम से कम कोशिश करें कि आधा किलो कमी रहे बल्कि ज्यादा ना रहे। तो ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो दोस्तों तक जरूर शेयर कर देना। मिलते हैं फिर किसी और नई जानकारी के साथ किसी और नई वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए।